सभी साथियों को स्वागत करता हूँ सभी का इस यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, reet mains एग्जाम 2023 के लिए शैक्षिक तकनीकी और नवाचार से संबंधित पेपर नंबर 20 आज आपके लिए लेकर आया हूँ। इससे पहले हम टोटल कितने पेपर को हल कर चुके हैं? 19 मॉडल पेपर शैक्षिक परिदृश्य और तकनीकी से संबंधित आपके जो हैं हम हल कर चुके हैं। उसकी मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, तो पिछले जो टेस्ट है आप एंड स्क्रीन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से पिछले सभी 19 टेस्टों को आप अटेंड कर सकते हो। 20 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है साथियों reet mains exam level एक प्लस लेवल दो के लिए। तो चाहे आप लेवल एक से हो या लेवल दो, कोई से भी सब्जेक्ट से हो, आपके लिए ये बेहद ही महत्वपूर्ण टेस्ट है। पूरे प्रश्नों को करके जाना, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का है, मतलब 20 नंबर का पेपर है। प्रश्न गलत करने पर एक बटा तीन नंबर आपके कम कर दिए जाएंगे, जिस प्रकार से आपके एग्जाम में होने वाला है। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या एक क्या पूछ रहा है आपसे, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम भारतीय संसद द्वारा कब पारित किया गया? विकल्प है आपके सामने सन 2000 में, सन 2009 में, सन 2012 में और सन 2014 में। तो यहाँ पर पारित करने की बात की जा रही है। सूचना प्रौद्योगिकी का आपका टॉपिक है ICT वाला। अब ICT से संबंधित प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है मित्रों, ये आप सभी को पता होना चाहिए इस प्रश्न के बारे में। जो सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम है भारतीय संसद के द्वारा कब पारित किया गया था? सन 2000 ईस्वी में। कब पारित किया गया था? सन 2000 ईस्वी में इसको पारित किया गया था। अगर हम बात करें तो 9 जून 2000 ईस्वी को ये पारित हुआ था और 17 अक्टूबर 2000 ईस्वी को ये लागू हुआ था। कौन से नियम की बात की जा रही है? सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम की यहाँ पर बात की जा रही है। तो फिर आपके कौन सा विकल्प सही हुआ? विकल्प नंबर जो एक है, प्रश्न संख्या एक का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या दो की ओर बढ़ेंगे साथियों। दूसरा प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है, देखिए प्रश्न नंबर दो है आपके, NEP 2020 में शैक्षिक स्वरूप रखा गया एक स्तर पर, दो स्तर पर, तीन स्तर पर और चार स्तर पर। देखिएगा प्रश्न संख्या दो में NEP 2020 से संबंधित आपसे प्रश्न पूछा गया है और NEP 2020 में जो शैक्षिक स्वरूप रखा गया है वो कितने स्तरों पर रखा गया है साथियों? चार स्तरों पर रखा गया है। जैसे पहला जो स्तर है उसकी अवधि रखी गई है पाँच साल की, दूसरा जो स्तर है इसकी अवधि रखी गई है तीन साल की, तीसरे स्तर की भी तीन साल की और चौथे स्तर की अवधि कितनी रखी गई है? चार साल की रखी गई है। तो इस प्रकार से आपके दूसरे प्रश्न का कौन सा विकल्प सही रहेगा? जो चौथा विकल्प है, प्रश्न संख्या दो का बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न संख्या तीन की ओर बढ़ेंगे साथियों। तीसरे प्रश्न में क्या है, इनमें से भारतीय सर्च इंजन नहीं है। Hotmail dot com, W W W dot Khoj dot com, W W W dot Rediff dot com, W W W dot dot com. तो साथियों, जो इनमें से भारतीय सर्च इंजन नहीं है, उसका चयन आपको प्रश्न संख्या तीन में करना है। बताइए तीसरे प्रश्न का सही आंसर देखिएगा। कल एक न्यूज आ रही थी कि भाई आपकी जो reet mains की जो डेट है चार से पाँच फरवरी की, कि चार पाँच फरवरी को आपका एग्जाम नहीं होगा, बल्कि फरवरी के लास्ट वीकेंड में या फिर मार्च के स्टार्टिंग में आपका एग्जाम होगा। तो दो चीज़ें हैं। अब आपके पास लगभग यूँ मान के चलो भाई दो महीने बच रहे हैं। अगर फरवरी के एंड में होता है तो फिर 20 दिन और ऐड कर लो, मार्च स्टार्टिंग मतलब एक महीना आप ऐड कर लो। वैसे भी फरवरी साथियों आपके फरवरी का जो महीना है दो तीन दिन तो उसमें ऐसे ही कम होते हैं। तो आप यूँ मान के चलो कि चार पाँच की जगह अगर बीस दिन और एक्स्ट्रा मिल जाते हैं या पच्चीस दिन और एक्स्ट्रा मिल जाते हैं तो आपको बिल्कुल भी कमज़ोर नहीं पड़ना है। या अगर मिलते हैं तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन जब तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हो जाता है तब तक आपको इस चीज़ को बिल्कुल भी दिमाग में नहीं सोचना है, क्योंकि एग्ज़ाम अभी भी चार पाँच फरवरी की ही डेट दे रखी है, जब तक नई डेट नहीं आ जाती। हालाँकि डेट आने की बहुत कम संभावना है या संभावना भी है तो बीस तीस दिन आगे चला जाएगा, इससे ज़्यादा आपका कुछ भी नहीं होने वाला है। तो जिस प्रकार से आप तैयारी कर रहे हो यूँ सो, सोचिएगा अगर बीस तीस दिन और मिल जाए तो फिर वो गोल्डन अवसर होता है साथियों, उसको भुनाना पड़ेगा आपको। ऐसा नहीं हो कि भाई देखो आपको आपके लिए ये एक्स्ट्रा टाइम मिल जाए तो, हालाँकि मुझे तो बहुत बढ़िया, मुझे तो खुशी की बात लग रही है कि अगर बीस तीस दिन और मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप यूँ मान करके चलो कि आपका एग्ज़ाम चार पाँच फरवरी को ही है, ये सोचकर ही आपको तैयारी जारी रखनी है। तो देखो इनमें से भारतीय सर्च इंजन जो नहीं है वो कौन सा नहीं है, आपके हॉटमेल, खोज, रेडिट, ये तीनों ही भारतीय सर्च इंजन है। लेकिन याहू जो है साथियों, याहू भारतीय सर्च इंजन नहीं है, बल्कि ये विदेशी सर्च इंजन है, भारतीय नहीं है ये। इसी वजह से आपके प्रश्न संख्या तीन का कौन सा विकल्प सही रहेगा, चौथा विकल्प प्रश्न संख्या तीन का सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या चार की ओर। चौथा प्रश्न देख लेते हैं, या तीसरे प्रश्न में आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा, फोर्थ विकल्प सही रहेगा। तो चौथा प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चार है, RTE 2009 के अनुसार कक्षा एक से कक्षा पाँच तक एक शैक्षणिक सत्र में न्यूनतम कार्य घंटे हैं 200, 220, 800 और 1000। तो प्रश्न संख्या चार का सही उत्तर कौन सा रहेगा, चौथे प्रश्न का सही आंसर बताइए साथियों, कौन सा विकल्प आपके प्रश्न संख्या चार में सही आंसर है। तो देखो चौथे प्रश्न का सही आंसर देखें, विकल्प नंबर तीन आपके चौथे प्रश्न का सही उत्तर है। जल्दबाजी में अगर आपने पहला विकल्प कर दिया तो ये तो न्यूनतम शैक्षणिक दिवस है, ये न्यूनतम शैक्षणिक दिवस कक्षा एक से पाँच तक 200 होते हैं और छः से आठ तक 220 होते हैं, जबकि घंटों की बात की जाए तो 800 कक्षा एक से पाँच तक होते हैं और 1000 छः से आठ तक के लिए। तो सत्र दिवसों दिन की बात करें तो 200 प्लस 220, दो सौ और 220, और घंटों की बात करें तो 800 ओब्लिक 1000 पीएस और यूपीएस के लिए है साथियों ये। तो आपको इनमें बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करनी, एग्जाम में ऐसा प्रश्न आए आप देखें कक्षा एक से पाँच तक तो 200 शैक्षणिक दिवस होते हैं, लेकिन शैक्षणिक दिवस नहीं, शैक्षणिक यहाँ पर घंटों की बात की जा रही है साथियों। इसी वजह से विकल्प आपके तीन प्रश्न संख्या चार का सही आंसर है। प्रश्न संख्या पाँच की ओर बढ़ेंगे। पांचवा प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या पाँच में क्या पूछ रहा है? देखो, पांचवा प्रश्न है, ई बैंकिंग के प्रकार है net banking, mobile banking, SMS banking और इनमें से सभी है। तो इनमें से जो आपको ई बैंकिंग का प्रकार लग रहा है उसका चयन आपको प्रश्न संख्या पाँच में करना है। और साथियों, पांचवें प्रश्न का सही आंसर देखें तो बिल्कुल ई बैंकिंग के अंतर्गत नेट बैंकिंग भी आती है, मोबाइल बैंकिंग भी आती है और एसएमएस बैंकिंग भी आती है। मतलब ये सभी किसके प्रकार है? ई बैंकिंग के ही प्रकार है। तो विकल्प नंबर जो चार है आपके इनमें से सभी वाला, ये प्रश्न संख्या पाँच का बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न संख्या छः की ओर बढ़ेंगे साथियों, छठा प्रश्न देख लेते हैं। देखो, छठे प्रश्न में क्या पूछ रहा है, एसएमसी की बैठक अनिवार्य है प्रत्येक एक महीने में, प्रत्येक दो महीने में, प्रत्येक तीन महीने में और प्रत्येक चार महीने में। तो एसएमसी जो है स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, विद्यालय प्रबंधन समिति, इसकी बैठक अनिवार्य होती है साथियों। कब होती है? प्रत्येक तीन महीने में इसकी एक बैठक का होना अनिवार्य है। जब विद्यालय संचालित किया जा रहा होता है, ए, कोई आपातकालीन चीज़ें नहीं होती है तो उस समय साथियों सामान्यतः कम से कम तीन महीनों में एसएमसी की एक बैठक का होना अत्यंत आवश्यक है। इसी वजह से आपके प्रश्न संख्या छः का कौन सा विकल्प सही रहेगा? तीसरा विकल्प सही रहेगा। देखिए साथियों, मैंने सुबह कला संस्कृति का गोल्डन पेपर नंबर जो बारह है वो ऐप पर जो एक सौ उनचास रुपये वाला कोर्स है उसमें अपलोड कर दिया है। बिल्कुल रीचेक करके उसको अपलोड किया है तो कोई दिक्कत नहीं है गलतियों की। और कल के टेस्ट में एक गलती थी तो उसको मैंने तुरंत टेस्ट को वापस हटा के गलती सुधार के वापस टेस्ट को अपलोड कर दिया था। तो कभी-कभी बाई चांस अगर मिस्टेक हो जाए तो उसको हंड्रेड परसेंट सुधारा ही जाता है साथियों। उसके लिए आप बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। जो कोर्स है लेवल एक प्लस लेवल दो के लिए एक सौ उनचास रुपये का ऑल सब्जेक्ट का ऐप पर, तो निश्चित रूप से ढाई हज़ार से अधिक जो विद्यार्थी है हमारे साथ ऐप पर इस कोर्स में जुड़ चुके हैं साथियों। और अब इस पर 135 के आसपास टेस्ट अभी तक लिए जा चुके हैं, जिसकी फीस मात्र एक सौ उनचास है। और एग्जाम तक कम से कम 200 टेस्ट और मान के चलो आप इसी फीस में एक ही बार फीस पे करनी है, इसी फीस में एग्जाम तक आप इन टेस्टों को अटेंड कर सकते हो और कितनी बार भी आप टेस्टों को अटेंड कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अगर आपने ऐप को डाउनलोड नहीं कर रखा है तो ऐप डाउनलोड करके आप कोर्स को जरूर ज्वाइन करिएगा। चलिए सातवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या सात क्या है आपके? सोशल, सोशल नेटवर्किंग साइट नहीं है। Linked and linked LinkedIn and Orkut, WhatsApp, Lycos और ट्विटर। तो इनमें से जो सोशल नेटवर्किंग साइट नहीं है उसका चयन आपको प्रश्न संख्या सात में करना है। साथियों सातवें प्रश्न का सही आंसर देख लेते हैं। देखो आपको ये तो पता है कि व्हाट्सएप भी एक सोशल नेटवर्किंग साइट है, ट्विटर है, फेसबुक है, ये भी सोशल नेटवर्किंग साइट में आता है। अब आपके पास दो विकल्प है, पहला या तीसरा। तो साथियों यहाँ पर अगर हम देखें तो तीसरा जो विकल्प है ये सोशल नेटवर्किंग साइट का हिस्सा नहीं है, बल्कि ये एक सर्च इंजन इंजन का प्रकार है, ठीक है ना। सर्च जो हम करते हैं ना चीज़ों को, तो ये उसका प्रकार है लिकोस। विकल्प नंबर तीन आपके प्रश्न संख्या सात का सही आंसर है। बाकी लिंक्ड इन एंड ऑर्क्यूट ये भी बिल्कुल एक सोशल नेटवर्किंग साइट है। तो सातवें प्रश्न में थर्ड विकल्प आपके सही रहेगा। प्रश्न संख्या आठ की ओर बढ़ेंगे साथियों, आठवां प्रश्न देख लेते हैं। देखो बिल्कुल ईमानदारी से कमेंट करके जाना भाई, बिल्कुल ईमानदारी से कि भाई बीस में से माइनस मार्किंग करने के बाद किस किस के पंद्रह से ज़्यादा नंबर होते हैं वो जरूर कमेंट करके बताइए साथियों। और वास्तव में अगर आप पंद्रह से ज़्यादा क्वेश्चन कर लेते हो तो निश्चित रूप से आपकी तैयारी बहुत ही शानदार चल रही है। देखो आठवां प्रश्न, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना का शुभारंभ 2022 में कब किया गया? 15 सितंबर 2022, 16 सितंबर 2022, 28 सितंबर 2022 और 29 सितंबर 2022। तो देखिएगा मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना की बात की जा रही है। मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना के अंतर्गत प्रत्येक मंगलवार को और शुक्रवार को साथियों सप्ताह में बच्चों को दूध पिलाया जाता है इस योजना के अंतर्गत। और देखिएगा अगर मंगलवार के दिन छुट्टी है या शुक्रवार के दिन छुट्टी है तो उसके एक दिन बाद पिलाया जाता है दूध। ऐसा नहीं है कि छुट्टी है तो फिर आप दूध नहीं पिलाओगे, उसके अगले दिन पिलाना पड़ेगा आपको। यहाँ पर अगर हम बात करें मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना के शुभारंभ की, तो बिल्कुल अभी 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 29 सितंबर 2022, जो अभी 29 सितंबर निकली ना, 29 सितंबर क्या यार, ये तो सारा गड़बड़ हो गया, 29 सितंबर तोड़िए, नवंबर है, नवंबर, टाइपिंग मिस्टेक हुई है साथियों, सितंबर नहीं है नवंबर है, इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। तो 15 नवंबर, 16 नवंबर, 28 नवंबर और 29 नवंबर, तो देखो बिल्कुल 29, ये सितंबर नहीं है, मैं वापस कह रहा हूँ यार, टाइपिंग मिस्टेक हुई है, ये दिमाग कहीं और काम कर रहा होगा उस टाइम पे। तो बिल्कुल 29 नवंबर की बात है ये, कब की? 29 नवंबर 2022 को। कब? वापस दोहरा रहा हूँ साथियों, 29 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना का शुभारंभ किया गया है। कब? वापिस 29 सितंबर नहीं बल्कि 29 नवंबर, 11वें महीने में, ठीक है ना। तो विकल्प नंबर आपके वैसे तो प्रश्न ही फिर ये टाइपिंग की वजह से गलत हो गया, हालाँकि यहाँ सितंबर नहीं आएगा, यहाँ नवंबर आएगा, और नवंबर रहता तो 29 नवंबर 2022 आपका बिल्कुल सही उत्तर होता। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपके प्रश्न संख्या नौ है, जॉब सर्च वेबसाइट का एक उदाहरण है Naukri dot com, Amazon dot com, Myntra dot com और पेटीएम। तो इनमें से जो जॉब सर्च वेबसाइट है इसका उदाहरण कौन सा है साथियों? नौवें प्रश्न का सही आंसर देखें तो जॉब सर्च का मतलब है कि भाई अपने को नौकरी की तलाश है। अब नौकरी की तलाश है तो हम अमेजन पे, मिंत्रा पे या पेटीएम पे, इन पे तो नौकरी सर्च नहीं करेंगे, बल्कि नौकरी डॉट कॉम एक वेबसाइट है साथियों जिसमें जॉब सर्च किया जाता है। तो विकल्प कौन सा सही हुआ नौवें प्रश्न का? प्रथम विकल्प आपके सही आंसर है। प्रश्न संख्या दस की ओर बढ़ेंगे, दसवां प्रश्न है।
मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना के साथ कौन सी योजना लॉन्च की गई? मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम और मुख्यमंत्री कौशल विकास योजना। तो देखिएगा, अभी जो पिछला प्रश्न आया था, आठवां प्रश्न, मुख्यमंत्री बाल गोपाल, सितंबर टाइपिंग मिस्टेक था, मैंने आपको संशोधन कराया है कि क्या रहेगा नवंबर। बिल्कुल 29 नवंबर 2022 को साथियों मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना लॉन्च की गई और इसी के साथ में मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना ये भी 29 नवंबर को ही लॉन्च की गई। कब लॉन्च की गई? 29 नवंबर को। जब मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना लॉन्च की गई, उसी के साथ में मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना भी लॉन्च की गई। कब? 29 नवंबर 2022 को साथियों, मंगलवार का दिन था, दूध पिलाया गया बच्चों को, राज्य स्तर पर ये शुरुआत की गई थी। और देखो, ये जो मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना है, ये कक्षा एक से आठ तक के जो बच्चे हैं साथियों, इन बच्चों को जो ड्रेस है, स्कूल की जो ड्रेस है वो उपलब्ध कराई जाएगी इस योजना के तहत। तो विकल्प एक आपके प्रश्न दस का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या ग्यारह की ओर बढ़ेंगे, ग्यारहवां प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह। कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग इनमें से कौन सा है? L A N, S C P U, W A N और नन, इनमें से कोई नहीं। तो जो कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग है उसका चयन आपको प्रश्न संख्या ग्यारह में करना है। बताइए मित्रों, ग्यारहवें प्रश्न का कौन सा विकल्प आपका सही है? तो देखिएगा, कंप्यूटर का जो सबसे महत्वपूर्ण भाग है वो है सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। इसको कंप्यूटर का दिमाग या कंप्यूटर का मस्तिष्क भी कहा जाता है साथियों, किसको? सीपीयू को। तो विकल्प दो आपके ग्यारहवें प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न संख्या बारह की ओर बढ़ेंगे। बारहवां प्रश्न है आपके, मिलावटखोरों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई हेतु कौन सी योजना का संचालन किया गया? मुख्यमंत्री शुद्धिकरण योजना, शुद्ध के लिए युद्ध योजना, निरोगी राजस्थान योजना और मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना। तो इनमें से जो मिलावटखोर का मतलब है कि भाई किसी भी चीज़ में अगर कोई शुद्ध चीज़ में कोई ऐसी चीज़ डाल देता है कम महत्व की, जो खराब भी हो सकता है लेकिन उसके जैसे मिलती जुलती है, तो मिलावटखोरों के लिए साथियों कानूनी कार्रवाई करने के लिए, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने के लिए जिस योजना का संचालन किया गया उस योजना का नाम क्या है? शुद्ध के लिए युद्ध योजना। क्या है? शुद्ध के लिए युद्ध योजना। ये योजना का नाम है ताकि जो मिलावटखोर लोग हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई इस योजना के तहत की जाती थी साथियों। तो विकल्प नंबर कौन सा सही है? सेकंड विकल्प आपके प्रश्न बारह का सही आंसर है। प्रश्न संख्या तेरह की ओर बढ़ेंगे साथियों। तेरहवें प्रश्न में क्या पूछ रहा है? यहाँ सेकंड विकल्प सही है आपके बारहवें में। तो तेरहवां प्रश्न है, स्माइल प्रोग्राम में कौन सी कक्षा से कौन सी कक्षा तक स्टडी की सुविधा है? कक्षा एक से कक्षा आठ तक सुविधा दी गई थी, कक्षा एक से कक्षा पाँच तक ये सुविधा दी गई थी, या कक्षा एक से कक्षा बारह और कक्षा एक से कक्षा दस। तो देखो स्माइल प्रोग्राम जो चला था साथियों, कोविड के समय से इसका संचालन किया जा रहा है। कब से इसका संचालन किया जा रहा है? ते, तेरह अप्रैल 2020 से स्माइल कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी। फिर साथियों ये जो स्माइल प्रोग्राम है ये कक्षा एक से लेकर के कक्षा बारह तक, कौन सी कक्षा तक? कक्षा एक से लेकर के कक्षा बारह तक इस कार्यक्रम का संचालन किया गया था। मतलब आपके कौन सा विकल्प सही है तेरहवें प्रश्न में? जो तीसरा विकल्प है यही प्रश्न संख्या तेरह का सही आंसर है। प्रश्न संख्या चौदह की ओर बढ़ेंगे साथियों। चौदहवां प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है, तो चलिए चौदहवां प्रश्न देख लेते हैं। राजस्थान जन सूचना पोर्टल लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य बना। राजस्थान ने इस योजना को कब लॉन्च किया था? तेरह सितंबर 2016 को, तेरह सितंबर 2017 को, तेरह सितंबर 2018 को और तेरह सितंबर 2019 को। तो देखो एक चीज़ तो ये भी क्लियर हो जाती है कि जो जन सूचना पोर्टल लॉन्च किया था पूरे देश में, सबसे पहले किस राज्य के द्वारा किया गया था? राजस्थान के द्वारा किया गया था साथियों। और राजस्थान ने, ये पूछा जा रहा है प्रश्न चौदह में, राजस्थान ने इस योजना को कब लॉन्च किया था? तो प्रश्न संख्या
साथियों प्रश्न संख्या चौदह का सही आंसर है तेरह सितंबर 2019। तेरह सितंबर 2019 को ही राजस्थान ने जन सूचना पोर्टल लॉन्च किया था। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न चौदह का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या पंद्रह की ओर बढ़ेंगे। पंद्रहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह में क्या पूछ रहा है? Digital digital infrastructure for knowledge sharing की शुरुआत कब हुई? 11 मई 2020, 5 सितंबर 2017, 1 जून 2018 और 5 अप्रैल 2016 को। तो देखो digital infrastructure for knowledge for knowledge sharing, और साथियों इसकी जो शुरुआत है ये कब की गई थी? 5 सितंबर 2017 को की गई थी। देखो पंद्रहवें प्रश्न में दूसरा विकल्प सही है। Digital infrastructure for knowledge sharing को हम शॉर्ट में किस नाम से जानते हैं? दीक्षा के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं साथियों? दीक्षा के नाम से। डी से डिजिटल बन जाता है, इसे इंफ्रास्ट्रक्चर बन जाता है, फॉर के से नॉलेज बन जाता है और एस एच से शेयरिंग बन जाता है। तो आपके पंद्रहवें प्रश्न का कौन सा विकल्प सही रहेगा? विकल्प नंबर दो आपके बिल्कुल सही उत्तर है प्रश्न संख्या पंद्रह में। प्रश्न संख्या सोलह की ओर बढ़ेंगे साथियों। सोलहवें प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है? NEP 2020 में किस आयु वर्ग के बच्चों को सम्मिलित किया गया है? अब विकल्पों को देखिएगा। पहला विकल्प आपसे क्या कह रहा है? छह से चौदह वर्ष आयु वर्ग के बच्चे। दूसरा कह रहा है छह से अट्ठारह वर्ष आयु वर्ग के बच्चे। तीसरा कह रहा है तीन से अट्ठारह वर्ष आयु वर्ग के बच्चे। और चौथा कह रहा है तीन से चौदह वर्ष आयु वर्ग के बच्चे। तो सोलहवें प्रश्न में आपको सही आंसर का चयन करना है। देखिएगा
नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है 2020 वाली, इसमें अगर हम बात करें तो तीन वर्ष से लेकर के जो 18 वर्ष तक के जो बच्चे हैं, कौन से? तीन वर्ष से लेकर के जो 18 वर्ष तक के बच्चे हैं, इन सभी बच्चों को NEP 2020 में शामिल किया गया है। तो तीन वर्ष से 18 वर्ष तक के बच्चे इसका सही आंसर होगा विकल्प नंबर तीन साथियों। देखो, पहले जो आंगनवाड़ी थी वो अलग से संचालित की जाती थी, लेकिन अब वो NEP 2020 के अंतर्गत विद्यालय के अधीन ही मानी जाएगी साथियों। पहले बालक को छठी जब वो छः साल के लगभग का हो जाता था तब उसको विद्यालय में प्रवेश दिया जाता था, लेकिन अब तीन साल से उसको विद्यालय में प्रवेश देना होगा जब NEP 2020 के अंतर्गत पढ़ाया जाएगा। तो विकल्प तीन आपके प्रश्न सोलह का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या सत्रह की ओर बढ़ेंगे। चलिए सत्रहवां प्रश्न देख लेते हैं। सत्रहवां प्रश्न है आपके, डिजिटल इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत किसने की थी? केंद्र सरकार ने की थी, राज्य सरकार ने की थी, दोनों ने मिलकर संयुक्त रूप से की थी, या इनमें से कोई भी नहीं? तो नाम तो सुना होगा डिजिटल इंडिया का। डिजिटल इंडिया की अगर हम बात करें तो डिजिटल इंडिया जो कार्यक्रम है साथियों, इसकी शुरुआत राज्य सरकार के द्वारा नहीं की गई थी, बल्कि किसके द्वारा की गई थी? केंद्र सरकार के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? केंद्र सरकार के द्वारा। और साथियों, डिजिटल इंडिया कार्यक्रम जो है इसकी शुरुआत केंद्र सरकार ने कब की थी? एक जुलाई 2015 को की थी। कब की थी? एक जुलाई 2015 को। तो आपको यहाँ सत्रहवें प्रश्न में कौन सा विकल्प सही करना था? विकल्प नंबर एक सही करना था। उद्घाटन किसने किया था? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था। चलिए अठारहवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे मित्रों। अठारहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर अट्ठारह, RTE 2009 के अनुसार प्राथमिक विद्यालय में न्यूनतम छात्र शिक्षक अनुपात होगा पैंतीस अनुपात एक, चालीस अनुपात एक, तीस अनुपात एक और पच्चीस अनुपात एक। तो देखो, दो चीजें होती है साथियों, ये प्रश्न आ चुका है, कई बार आ चुका है, कई बार इस प्रश्न को पूछ लिया गया है। जो RTE 2009 है इसके अनुसार प्राथमिक विद्यालय मतलब कक्षा एक से पाँच तक के जो विद्यालय हैं इसमें तीस छात्रों पर एक अध्यापक का होना आवश्यक है, जबकि RTE 2009 के अनुसार छः से आठवीं तक के जो स्कूल है उनमें साथियों 35 छात्रों पर एक अध्यापक का होना आवश्यक है। यदि प्राथमिक विद्यालयों में छात्रों की संख्या 200 या इससे अधिक हो जाती है तो छात्र शिक्षक अनुपात कितना होगा? फिर 40 अनुपात एक होगा। लेकिन कब होगा? जब छात्र संख्या 200 या इससे अधिक हो जाती है। लेकिन ऐसा तो यहाँ ऐसा इसमें कुछ पूछा ही नहीं गया है, इसी वजह से आपके प्रश्न संख्या 18 का कौन सा विकल्प सही रहेगा? थर्ड विकल्प बिल्कुल सही आंसर है साथियों प्रश्न संख्या 18 में। उन्नीसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। उन्नीसवें प्रश्न में आपसे क्या पूछ रहा है?
राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम योजना का मुख्य उद्देश्य है सरकारी विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों के पोषण स्तर में सुधार, कोविड में हुए लर्निंग लॉस की भरपाई, सतत व लगातार मूल्यांकन और इनमें से कोई भी नहीं। तो साथियों, एक कार्यक्रम चलाया जा रहा है वर्तमान में राज्य सरकार के द्वारा, आर के एस एम बी के। किस नाम से चलाया जा रहा है? आर के एस एम बी के नाम से। इस, इसी नाम से एक ऐप भी लॉन्च किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। तो इसका नाम है राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम। साथियों, ये जो योजना है ये इसलिए चलाई गई है क्योंकि जो कोविड के दौरान विद्यालय बंद रहे थे तो बच्चों का जो लर्निंग लॉस हुआ था साथियों, उस लर्निंग लॉस को पूरा करने के लिए, उसकी भरपाई करने के लिए ही मुख्य रूप से इस योजना को चलाया गया है। किस योजना को? राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम योजना को। तो विकल्प नंबर आपका कौन सा सही रहेगा? दूसरा विकल्प प्रश्न संख्या 19 में सही रहेगा। अब आज का अंतिम और बीसवां प्रश्न देख लेते हैं। देखिए, मैंने ऐप डाउनलोड का लिंक कमेंट बॉक्स में भी दे रखा है, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर भी ऐप को डाउनलोड, उस लिंक पर क्लिक करके ऐप को डाउनलोड कर सकते हो, या डायरेक्टली प्ले स्टोर पर भी आप ऐप को सर्च करके डाउनलोड कर सकते हो। साथियों, बीसवां प्रश्न और अंतिम प्रश्न है आपका, अनाथ बच्चों का पालन पोषण करने हेतु किसी एक व्यक्ति को सरकार किस योजना के तहत आर्थिक सहायता उपलब्ध कराती है? एक रुपये किलो गेहूं योजना, मुख्यमंत्री दान योजना, पालनहार योजना और इनमें से सभी। तो बीसवें प्रश्न का सही आंसर बताइए साथियों, कौन सा विकल्प आपके प्रश्न बीस में सही है? अंतिम प्रश्न है, अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा साथियों, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। देखो, बीसवें प्रश्न का सही आंसर देखें, अगर कोई बच्चा अनाथ हो जाता है तो उसका भरण पोषण करने के लिए उसका जो परिवार वाले जो भी है, मतलब जो ये जिम्मेदारी लेता है कि बिल्कुल इसका भरण पोषण मैं करूंगा, तो उस व्यक्ति को साथी, उस व्यक्ति को साथियों सरकार के द्वारा कौन सी योजना के तहत, पालनहार योजना के तहत आर्थिक सहायता उपलब्ध कराती है गवर्नमेंट। विकल्प नंबर आपका जो तीन है प्रश्न संख्या बीस का बिल्कुल सही आंसर है। तो देखो, तकनीकी वाले जो तीस टेस्टों की सीरीज है उसमें बीस टेस्ट आज कंप्लीट हो चुके हैं। अब आपके दस टेस्ट और बचने हैं साथियों, और आपके ये शैक्षिक तकनीकी, मैंने कहा है कि ये तीस टेस्टों को अगर पूर्ण रूप से सही तरीके से फॉलो करते हो तो निश्चित रूप से आपका जो शैक्षिक परिदृश्य वाला जो टॉपिक है संपूर्ण, वो एकदम से अब बिल्कुल क्लियर हो जाएगा साथियों। तो पिछले जो टेस्ट है उनकी ये प्लेलिस्ट आपको दिख रही है ना, ये भी आप इस पर क्लिक करते हो तो निश्चित रूप से आप पिछले सभी टेस्टों को अटेंड कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का।